नमस्कार, आप सब देख रहे हैं CMN news. खास मुद्दा में आप सभी का स्वागत है। पूरा देश जानता है कि आज परिस्थिति क्या है। दो देश युद्ध की कगार तक पहुँच चुके हैं, जो सिर्फ बातों बातों में दुनिया को लगता है कि इतनी गहन हो चुकी है कि एक देश दूसरे दूसरे देश पर हमला करने के बारे में भी सोच सकता है। ऐसी क्या हुई घटनाएँ, क्या रहा हमारा इतिहास कि आज हम इस परिस्थिति का सामना कर रहे हैं। जी हाँ, अभी हाल ही में जम्मू कश्मीर के पुलवामा में आतंकवादी हमला हुआ, पूरी दुनिया जानती है। निहत्थे सैनिकों पर जो सफ़र कर रहे थे सुबह के साढ़े तीन बजे अचानक से आकर के 300 किलो बारूद के साथ एक गाड़ी टकराती है और हमारे देश के 44 जवान शहीद हो जाते हैं। ये वाक्य है सुबह चार बजे का पुलवामा का। इसके पीछे की बहुत सारी कहानियाँ हैं, बहुत सारे नज़रिए हैं इसे देखने के, जिन पर चर्चा करने के लिए आज इस मंच पर हमारे साथ जुड़े हैं हरियाणा राज्य हज कमेटी हरियाणा सरकार के मीडिया कोऑर्डिनेटर जनाब खुर्शीद आलम साहब। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद आपका और आपके चैनल का।
आलम साहब, जैसा कि ये वाकया आपके जहन में भी है कि एक चवालीस जवानों को शहादत मिली और उन्हें मौका तक नहीं मिला लड़ने के लिए, आप इसे किस नज़र से देखते हैं? इस आतंकवादी हमले को, ये हमला कश्मीर पर हुआ है, ये हमला भारत पर हुआ है, या फिर ये हमला हिंदुत्व पर हुआ है?
देखिए, ये हमला कश्मीर पर नहीं हुआ और ना ये हिंदुत्व पे हुआ है। ये हमला हुआ है भारत पर, भारत के प्रत्येक नागरिक पर हुआ है, भारत के प्रत्येक धर्म और प्रत्येक जाति पर हुआ है, किसी एक वर्ग पर यह हमला नहीं हुआ है।
इसके अलावा आप क्या कहना चाहेंगे कि जब भी बात आती है आतंकवादी संगठनों की तो इसे कहीं ना कहीं इस्लाम से जोड़कर देखा जाता है। किसी भी चर्चा में हम देखें, किसी भी मंच पर हम देखें तो कहीं ना कहीं आतंकवाद और इस्लाम को एक ही मंच पर जगह मिलती है। इसके पीछे कोई खास वजह आप मानते हैं क्या?
देखिए, जिस देश की आधारशिला, जिस देश का जन्म आतंकवाद से हुआ हो, दंगे से हुआ हो, खून खराबे से हुआ हो, उसका क्या जीवन रहेगा? वही जीवन रहेगा जो उसको शुरुआत में मिला है, जो उसके पैदाइश में मिला है। पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है, जब उसका उन्नीस सौ सैंतालीस में बंटवारा हुआ तो खून खराबे से हुआ, और वो अपने उस खून खराबे के बदले में दिन प्रतिदिन बदले की भावनाओं को लेकर भारत पर, उसको पता है कि भारत बहुत बड़ा देश है, मेरा बड़ा भाई भी है, मगर उसके बावजूद वो अपनी हरकतों से बाज नहीं आता। और समय समय पर, ख़ास तौर से उस समय पर जब देश के अंदर हमारे चुनाव का समय आता है, तो वो इस चीज़ को केंद्र बिंदु बनाता है और वो चाहता है कि भारत को किसी तरीके से मैं विचलित करूँ, मगर ये उसकी सोच है और ये गंदी सोच कभी उसकी कामयाब भारत का नागरिक नहीं होने देगा। भारत की जनता हमेशा उसको मुंह तोड़ जवाब देगी। वो भारत के अंदर अपने कुछ ऐसे असामाजिक तत्वों को पैदा करने की कोशिश करता है, मगर हमारा प्रशासन और हमारी आर्मी उसको बिल्कुल विफल कर देती है।
हम्म।
इसके लिए हम अपनी आर्मी और अपने प्रशासन की प्रशंसा करते हैं।
लेकिन खुर्शीद साहब, यहाँ नुकसान तो हुआ है, आहत भी हुआ है पूरा देश के अचानक से इस तरह का कायराना हमला हुआ है। हमारा सवाल यह है कि आप हरियाणा राज्य हज कमेटी के एक महत्वपूर्ण मेंबर हैं, मीडिया कोऑर्डिनेटर हैं, तो आपको कहीं ना कहीं ऐसा नहीं लगता कि जब भी आतंकवादी घटनाएं होती हैं तो एक कौम को कहीं ना कहीं शर्मसार होना पड़ता है, भले ही वो इन्वॉल्व नहीं है उस उस चीज़ में। और ज़्यादातर अगर हम देखेंगे तो मुसलमानों की संख्या भारत में भी कहीं ना कहीं बहुत बेहतरीन है, लेकिन वो भी इससे गलत मानते हैं। तो आपका नज़रिया क्या है यहाँ पर कि आतंकवाद को धर्म से जोड़कर ना देखा जाए?
सबसे पहले मैं पुलवामा में हुए आतंकी हमले के शहीदों के साथ साथ जितने भी सीमा पर हमारे आर्मी के जवान शहीद होते हैं, सभी को श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं HARYANA HAJ COMMITTEE की ओर से और तमाम जितने हमारे मुस्लिम इदारे हैं उन सब की ओर से उनको अपने श्रद्धा सुमन अर्पित करता हूं, तमाम शहीदों को। आपने बहुत अच्छा सवाल किया है कि एक वर्ग विशेष को, उस वर्ग विशेष को जोड़कर इसलिए हमारे भारत के कुछ चंद लोग, सब नहीं, सब पार्टियां नहीं, चंद लोग जो अपने आप को हिंदुत्व का भी महत्व नहीं जानते, उनको ये भी नहीं पता कि हिंदुत्व क्या है, वो ये प्रचार और प्रसार करने का प्रयास करते हैं कि इसमें मुस्लिम वर्ग कहीं ना कहीं इन्वॉल्व है, जबकि भारत का मुसलमान, हिंदुस्तान का मुसलमान आज आज़ादी से लेकर जंग आज़ादी में अहम रोल रहा मुसलमानों का, आज आतंकवाद के खिलाफ लड़ने वालों में अहम रोल है। और मैं अपने आप को ये कहते हुए गर्व महसूस करता हूं कि जहां हमारे 40 जवान शहीद हुए, उन 40 में 3 मुस्लिम भी हमारे जवान शहीद हुए हैं। जवान सीमा पर जो जाता है वो किसी धर्म का नहीं होता, किसी मजहब का नहीं होता, किसी बिरादरी का नहीं होता, किसी व्यक्ति विशेष से उसको जोड़ कर चलना मैं उसको अनुचित मानता हूं। और मैं ख़ास तौर से जो आपने सवाल किया है इसको एक नज़रिए से अपने कहना चाहता हूं कि इसको मुस्लिम धर्म के साथ जोड़कर ना चले। हमारा देश एक मजबूत देश है, अखंड देश है, इसको खंडित कोई कर नहीं सकता। मुसलमान यहाँ का पूर्ण रूप से भारतवासी है, हिंदुस्तानी है। और ये एक बात कहते हुए मुझे गर्व महसूस होता है कि हिंदुस्तान का मुसलमान 5 दफ़ा नमाज पढ़ते हुए अपनी धरती माँ को, अपनी पूजनीय माँ को नमन करता है। ये एक हमारे लिए बहुत गर्व की बात है। और यहाँ कुछ आदमी देश के अंदर इस तरह का प्रयास कर रहे हैं कि इसको हिंदू मुस्लिम का रूप दे दिया जाए। मैं इसको बिल्कुल अपने सिरे से नकारता हूँ और ये दावा करता हूँ कि ये मुसलमान का झगड़ा नहीं है, हिंदू का झगड़ा नहीं है, झगड़ा भारत और पाकिस्तान का झगड़ा है। और पाकिस्तान के झगड़े में हिंदुस्तान का मुसलमान कांधे से कांधा मिलाकर एक कदम आगे चलने के लिए तैयार है। जो इस तरीके की साजिशें पैदा कर रहे हैं कि हम देश के अंदर किसी न किसी रूप में ऐसा झगड़ा बना दें कि ये हिंदू मुस्लिम का रूप ले ले, उसको किसी भी किस्म से यहाँ के हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी किसी किस्म से होने नहीं देंगे, हरियाणा के यशस्वी मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी किसी किस्म से ऐसा नहीं होने देंगे और ना ही ऐसी शक्तियों को उभरना देंगे कि जिससे हमारे देश के अंदर किसी किस्म से बाहरी शक्तियाँ ये सोचकर कि चुनाव समय पर आ रहा है और वो हिंदू मुस्लिम का राग लाभ कर इसको दंगे का रूप दे दें, इसको किसी किस्म से कामयाब नहीं होने देंगे। ये भारत की शक्ति है। दोनों भाई आपस में हिंदू और मुसलमान आज़ादी में साथ रहे हैं, आज भी साथ हैं। और पुलवामा में हुए दंगे को लेकर, इस आतंकी घटना को लेकर मुसलमान चाहे वो बम्बई का हो, अहमदाबाद का हो, दिल्ली का हो, जहाँ जहाँ भी मुसलमानों की शक्तियाँ ज़्यादा हैं, हर बड़े शहर में, चाहे वो लखनऊ के अंदर हो, हर मुसलमान का इदारा, हर मुसलमान की कमेटियाँ, हर मुसलमान जो भारतीय संस्कृति के अनुरूप पनप कर उभर कर सामने आते हैं, वो हमारी एक पहचान है। हम उन चीज़ों की निंदा करते हैं और हमारा मकसद यही है कि हम अपने देश को मजबूत करें और पाकिस्तान को नेस्तो नाबूद करने के लिए, पाकिस्तान को मिटाने के लिए हिंदुस्तान का मुसलमान भारतवासियों के साथ है, भारतवासी है यहाँ का मुसलमान और यहाँ के हर आइन को, हर कानून को मानने के लिए तैयार है और मानता चला आया है और आगे भी मानेगा।
खुर्शीद साहब, ये तो शाब्दिक व्याख्यान आपने कहा कि हिंदुस्तान का मुसलमान पहले हिंदुस्तान का है, अपने देश का है और किसी भी आतंकवादी गिरोह के या फिर उनकी गतिविधियों के अगेंस्ट है, जिस जो काबिल तारीफ़ है। अब बात करें अगर पाकिस्तान के वज़ीर आज़म की, इमरान खान साहब ने कहा है कि जम्मू कश्मीर का आवाम जो है वो हिंदुस्तान से नाराज़ है और वो लगभग वहाँ नब्बे प्रतिशत जो हैं वो इस्लामिक लोग रहते हैं, जो मुस्लिम कम्युनिटी से संबंध रखते हैं, वो सभी भारत के ख़िलाफ़ हैं और भारत की गतिविधियों से नाराज़ हैं और भारत की सेना जम्मू कश्मीर में उन पर अत्याचार करती है, इसलिए जिहाद के रूप में पाकिस्तान से ट्रेंड हुए लोग जिन्हें हिंदुस्तान आतंकवादी कहता है, वो जम्मू कश्मीर के लोगों की सुरक्षा के लिए वहीं सैनिकों से लड़ रहे हैं। आप इस स्टेटमेंट को कितना जस्टिफाई कर पाएंगे?
देखिए, जहाँ तक के प्रधानमंत्री पाकिस्तान के इमरान खान साहब का कहना कि वहाँ पर मुस्लिम ज़्यादा हैं जम्मू कश्मीर के अंदर, कल जब पाकिस्तान का नारा लगाने वाले जम्मू कश्मीर के अंदर हमारे हिंदू भाइयों को वहाँ से निकाल रहे थे, जब उनकी दुर्दशा करके वहाँ से उनको परेशान करके निकाल रहे थे, जब भी पाकिस्तान के प्रधानमंत्री रहे होंगे, जब उन्होंने ये क्यों नहीं सोचा कि हम अपनी अक्सरियत बढ़ाने के लिए उन लोगों को यहाँ से निकाल रहे हैं।
वो निकालने वाले जी।
आज उनका ये मंसूबा जो आप पूछ रहे हैं कि किसी भी कीमत पर भारत कश्मीर का अंग है, अंग रहेगा। प्रधानमंत्री का राग आज से नहीं, उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर आज तक रहा है। किसी भी कीमत पर हम अपना सर कटा सकते हैं, सर झुका नहीं सकते। पाकिस्तान का ना कभी हिस्सा कश्मीर रहा है और ना कभी उसको हम दे सकते। पाकिस्तान अपने मंसूबों पे समय-समय पर पिटता रहा है। उन्नीस सौ इकहत्तर का, 1965 की लड़ाई हमारे सामने है। उदाहरण के तौर पर उन्नीस सौ इकहत्तर में अपनी एक बाजू कटवा चुका है। इसी तरीके से अगर पाकिस्तान फिर सर उठाएगा तो उसका सर कुचल दिया जाएगा। और रहा वहाँ से जो जम्मू कश्मीर के अंदर आतंकवादियों को पनाह मिल रही है, जिस दिन धारा 370 हट जाएगी, जिस दिन पूरे भारतवर्ष के लोग वहाँ पर जाकर रहने और बसने लगेंगे, और जब वहाँ पर जाकर उनका स्वाभिमान बढ़ जाएगा। रहा एक बात का कि आज धारा एक 370 का एक ऐसा कानून है कि यहाँ पूरे भारत की जनता में से, नागरिकों में से कोई जाकर वहाँ अपना निवास नहीं बना सकता, नहीं रह सकता। यही एक कारण है कि वो अपने आप को बाहुबली मानते हैं और ये महसूस करते हैं कि बाहर का नागरिक हमारे यहाँ नहीं आ सकता। जबकि आज इसी बात पर, इसी मुद्दे पर पूरे देश के नागरिक, चाहे वो भारतवासी जो भी है, किसी भी धर्म को मानने वाला हो, किसी भी मजहब को मानने वाला हो, किसी भी वर्ण और किसी भी जाति का क्यों ना हो, वो सब के सब ये चाह रहे हैं कि आज धारा 370 हटा दी जाए और कश्मीर को एक मजबूत शक्ति भारतवासी वहां जाकर दें। और जितने भी वहां आज ये छोटे-छोटे कैंप लगाकर आतंकवादी पनप रहे हैं, वो अपने आप में तो नाबूद हो जाएंगे।
खुर्शीद साहब, 370 धारा का आपने जिक्र किया, आप क्या वजह मानते हैं कि 1947 से लेकर के अब तक इतना समय बीत चुका है, आतंकवादी गतिविधियां होती रही हैं, ऐसे हमले भी होते रहे हैं और हाल ही में एक बड़ा बयान भी परवेज़ मुशर्रफ साहब का जारी हुआ है कि ऐसी घटनाएं और भी होती रहेंगी, बेहतर होगा भारत बैठकर बातचीत करे। और जब बातचीत करने की बात आती है तो पाकिस्तान से सिर्फ एक आवाज़ आती है कि कश्मीर को भारत भूल जाए और उन्हें सौंप दे, ये वो हल चाहते हैं, और ऐसा नहीं होता तो तब तक वो आतंकवादी गतिविधियां करने की भी धमकी लगातार देते हैं। अब आप, आप यहाँ पर सवाल ये बनता है खुर्शीद साहब कि धारा 370 लगाई किसके द्वारा गई?
देखिए
पाकिस्तान द्वारा तो नहीं लगाई गई है, भारत सरकार द्वारा लगाई गई, यहाँ के संविधान के अनुसार लगाई गई। तो उसे हटाने के निर्देश क्या पाकिस्तान की तरफ से इंतजार किया जा रहा है या ये कंट्रोल भारत सरकार के पास भी है, आप मानते हैं?
देखिए ये अंतर्राष्ट्रीय मुद्दा है, इस मुद्दे को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ही निपटाया जाएगा। और रहा वहाँ के पूर्व राष्ट्रपति मुशर्रफ साहब का जो स्टेटमेंट आपने बताया कि वे लोग सत्ता में रहें या विपक्ष में रहें, कल जब वो यहाँ आते हैं तो ये बात सच है कि वो कश्मीर का राग अलापते हैं, मगर उनको पता है कि ये हम नहीं ले सकते, ना लड़ाई लड़के ले, ले सकते, ना प्यार से ले सकते। रहा ये मुद्दा, क्योंकि ये अंतर्राष्ट्रीय मुद्दा है, इस मुद्दे पे मैं ज़्यादा टिप्पणी भी नहीं कर सकता। वहाँ इतना ज़रूर है कि ये देश बंटवारे के समय जो यहाँ पर विदेशी कंपनियाँ राज कर रही थी, उनका दिया हुआ एक ऐसा शगुफा है कि जो
खुर्शीद साहब, ये, ये बंटवारे का मुद्दा तो हम मानते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर का एक मामला है जिसमें भारत और पाकिस्तान के मात्र दो देशों से बात नहीं बन पाएगी, लेकिन धारा 370 लागू करना या फिर उसे हटा देना, ये तो राष्ट्र का मुद्दा कहा जा सकता है। क्या इसमें भारत सरकार को हस्तक्षेप करने की जरूरत महसूस नहीं हो रही है इतनी सारी आतंकवादी घटनाओं के बाद भी?
हाँ बिल्कुल हो रही है और इसको हटा देना चाहिए।
तो इसमें क्या अभी जनता की आवाज़ का इंतज़ार हो रहा है या ये फैसला भारत सरकार स्वयं अपने स्तर पर भी ले सकती है कि अब ज़रूरत नहीं है इस तरह की धारा की?
नहीं, भारत की जनता तो इस टाइम पुकार रही है, आवाज़ लगा रही है, सड़कों पे आकर नारे लगा रही है कि धारा 370 को समाप्त कर दिया जाए। ये माननीय प्रधानमंत्री जी के हाथ की बात है, वो जब चाहें अपने संसद में बिल लाकर इसको पास कर सकते हैं।
तो यहाँ आपको खुर्शीद साहब एक सवाल यहाँ पर बनता है, जब नोटबंदी की बात आती है तो बिना किसी पूर्व नोटिस के अचानक से नोट बंद किए जा सकते हैं जो पूरे भारत को प्रभावित करते हैं, जिसमें सिर्फ अर्थव्यवस्था ही निर्धारित है। कश्मीर जहाँ पर पूरे भारत के एनुअल बजट का सबसे बड़ा हिस्सा खर्च किया जाता है सिर्फ सुरक्षा पे कि पाकिस्तान से या चीन की सीमा से कोई भी असामाजिक तत्व या फिर आतंकवादी संगठन एंटर ना कर पाए, फिर भी वो एंटर करते हैं। इतनी सुरक्षा के बाद भी क्या आपको नहीं लगता कि इस फैसले में कहीं ना कहीं भारत सरकार भी आज तक ढील बरतते आई है कि 370 को हटा दिया जाए?
नहीं, 370 को हटाने के लिए मैंने अभी बताया कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्दा है, इस पर मैं कोई टिप्पणी नहीं करना चाहूँगा। रहा आपने एक सवाल ये क्या की सुरक्षा के नाम पर।
जी।
आज बॉर्डर का मसला आ जाता है, वो तो एक देश का सवाल है। चीन हो गया, पाकिस्तान हो गया, जितने भी बॉर्डर पे हैं, चाहे वो कोई सा भी बॉर्डर है, उस बॉर्डर की सुरक्षा करना हमें अपने घर की, अपने धरती की, अपने नगर, अपने देशवासियों की सुरक्षा करना, ये तो ड्यूटी बनती है। रहा सवाल इसी बात का कि आज अगर हम उत्तर प्रदेश से हरियाणा या हरियाणा से पंजाब या हिमाचल में भी जाएंगे तो वहाँ पे भी बॉर्डर पे चेक इन होती है बाकायदे, और नियमित रूप से चेक इन करने के बाद ही आगे दिया जाता है। ये तो अपने देश के प्रति एक प्रदेश से दूसरे प्रदेश में जाने की भी एक परंपरा रही है।
खुर्शीद साहब, साफ जाहिर है आपकी बातों से दुख आपके मन में भी बहुत है कि भारतीय सेना के 44 जवानों को शहादत मिली, वो भी इस तरह से जो कि मंजूर नहीं करेगा कोई भी भारतीय। आप क्या कहेंगे कि आवाम से कहेंगे, जम्मू कश्मीर के लोगों से क्या कहना चाहेंगे कि ऐसी घटना दोबारा उस इलाके में ना हो, इसके लिए हमें किस तरह से तैयार रहना चाहिए?
देखिए, हमारा तो एक ही पैगाम है पूरे मुल्क के लिए, ख़ास तौर से हरियाणा वासियों के लिए, कि हम अपने देश की रक्षा के लिए, उसकी अखंड शक्ति के लिए एकजुट रहें, किसी के बहकावे में ना आए, किसी गलत बातों को ना विश्वास करें, ना किसी गलत कार्य के प्रति प्रचार करें। हाँ, एक सवाल जो आपने किया कि हम एकजुट होकर हर शक्ति का मुकाबला कर सकते हैं, कितना भी बड़ा मुल्क कोई ना हो, हम उसको जवाब देने की शक्ति रखते हैं, मगर उसमें एकजुटता की आवश्यकता है। जब जब कोई परिवार अलग-अलग हो जाता है, परिवार का मुखिया एक हो और उसके परिवार के कुछ हिस्से अलग-अलग हो जाएं, तो निश्चित रूप से कहीं ना कहीं नुकसान का कारण बनता है। आज अगर हम इस बात का निश्चित कर लें, इस बात का निर्णय कर लें कि आज हम सीमा पर जाने वाले हमारे हर वर्ग के व्यक्ति, हर वर्ग का व्यक्ति, समाज का हर वर्ण का बच्चा उसके अंदर है, जो सीमा पर सुरक्षा हमारी कर रहा है, जो हमारे लिए रात दिन उसको सर्दी का, गर्मी का, बरसात का किसी चीज़ का एहसास नहीं है, तो हमें अपने आर्मी के जवानों के लिए, समस्त देशवासियों को एकजुटता के साथ उनके लिए प्रार्थना दुआएं करनी चाहिए कि वहाँ से हम अपने शहीद को ना लेकर आएं, बल्कि जो वहाँ पर सीमा के दूसरी पार जो लोग बैठे हैं, जो आतंकवाद को बढ़ावा दे रहे हैं, जो आतंकवादियों को भेज रहे हैं या आतंकवादी आ रहे हैं, उनके सरों को काट दिया जाए, उनकी चौकियों को, उनके घरों को नेस्तो नाबूद कर कर जब हमें ये जानकारी मिले कि हमारे सैनिकों ने इतना कर दिया, तो निश्चित रूप से आज हमारे गर्व का सीना जो है, जो हमारे प्रधानमंत्री का छप्पन इंच का सीना है, वो और ज़्यादा गर्व से ऊंचा हो जाएगा।
खुर्शीद साहब, बेहतरीन शब्द हैं आपके। इनसे कहीं ना कहीं संभावना रहती है कि एकजुटता बनी रहे समाज के बीच में जब ऐसी बातें किसी मंच पर होती हैं। जब कभी भी ऐसा राष्ट्रीय संकट आता है किसी भी तरह का, तो लोगों की, जनता की अमूमन सारी उम्मीदें सिर्फ सरकार पर टिक जाती हैं। ऐसे में क्या उनका खुद का भी कुछ फ़र्ज़ बनता है कि किसी संकट की स्थिति में जो पूरे राष्ट्र पर है और वो किसी भी रूप में है, तो जनता अपने आप को किस तरह संयम में रख करके आपसी सामाजिक सौहार्द को बना करके किस तरह से सहयोग करे आपके अनुसार?
देखिए, ये एक ऐसा मुद्दा है कि जब जब देश के ऊपर संकट आया है, सभी राजनीतिक दल एक मंच पर आ गए
जी।
और ऐसा होना चाहिए। ये हमारे देश की एकता और अखंडता का सवाल है। हमें खास तौर पर जो हमारे क्षेत्रीय लोग हैं, जो राजनीति में हिस्सा भी नहीं ले पाते, जिनको ये भी समझ नहीं है कि वो क्या, मगर वो कुछ अनाप शनाप ऐसी बातें कह जाते हैं जिसका कोई वजूद नहीं होता।
इससे समाज में कहीं ना कहीं कमज़ोर भी होता है कुछ तबका, इल्ज़ामात का लगना सिलसिला शुरू हो जाता है कुछ इन सब बातों से।
हर वर्ग में होता है।
जी।
और उन्हीं लोगों से मेरा ये कहना है कि वो ऐसे समय पर जब देश के अंदर कोई ऐसा खतरा पनप रहा हो, उसमें एकजुटता के साथ खड़े हो जाना चाहिए। और जितने भी हमारे इस तरीके से कार्यक्रम होते हैं, चाहे वो प्रदर्शन का हो, चाहे वो आंदोलन का हो, सभी सभी वर्गों को, सभी साथियों को, सभी वर्णों को एक मंच पे आकर उसका विरोध करना चाहिए, अपनी शक्ति का प्रदर्शन करना चाहिए। यही हमारी पहचान है, यही हमारी शक्ति है।
बहुत बहुत शुक्रिया खुर्शीद साहब। दोस्तों, आज का मुद्दा में हमने चर्चा की कश्मीर पर हुए आतंकवादी हमले को लेकर, जिसमें हमारे साथ जुड़े रहे आज मीडिया कोऑर्डिनेटर HARYANA HAJ COMMITTEE से, हरियाणा सरकार की ओर से खुर्शीद आलम जी, जिनका साफ कहना है कि आतंकवादी गतिविधियों को किसी धर्म या मजहब से जोड़कर देखना हमारे लिए सही नहीं है। और उन्होंने साफ तौर पर कहा कि कोई भी धर्म जो भारत में बसता है वो पहले भारतीय है और उसके बाद ही वो अपने देश के प्रति सबसे पहला समर्पित भाव रखता है। भले ये आतंकवादी गतिविधियां पाकिस्तान से हो रही हैं, लेकिन हमें मंजूर नहीं है और कश्मीर मुद्दे पर हल भी चाहते हैं, भारत सरकार भी चाहती है, भारत के लोग भी चाहते हैं, लेकिन किसी का खून बहाकर अगर कोई हल निकलता हो तो वो हल नहीं, वो सिर्फ दुश्मनी को बढ़ाता है। देखते रहिए CMN News, दीजिए हमें इजाज़त, नमस्कार।